हेलो स्टूडेंट्स, आज हम स्टार्ट करेंगे इंट्रोडक्शन ऑफ अकाउंटिंग की, ठीक है। ये हेल्पफुल है आपके क्लास 11th के लिए भी, क्लास 12th के लिए भी, either of B com, M com, किसी भी अगर आप कॉमर्स बैकग्राउंड से हैं तो सभी स्ट्रीम के लिए ये ज़्यादा हेल्पफुल है। अगर आप एंट्रेंस तैयारी कर रहे हैं या किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम के लिए, तो आपका बेसिक कॉन्सेप्ट अगर नहीं क्लियर है तो हम इसमें स्टार्ट करते हैं इंट्रोडक्शन ऑफ अकाउंटिंग होता क्या है, प्लस उसके प्रोसेस क्या होते हैं, अकाउंटिंग होती क्या है, ठीक है। इसके पहले भी मैंने डिफाइन किया है कि क्या होती हैं अकाउंटिंग डिफिनेशंस वगैरह, ऑलरेडी मैंने वीडियो अपलोड किया है। इसमें हम बात करेंगे उसके प्रोसेस की, कैरेक्टरिस्टिक्स की, ठीक है, उसे हम समझेंगे एक सिंपल ट्रिक के थ्रू हम समझेंगे। स्टार्ट करते हैं। पहले आपको ये ट्रिक याद करनी है कि I am Ranchhod Das Chhachhar Shimla आया चतुर। अब जिसने भी थ्री इडियट्स मूवी नहीं देखी है पहले वो जाके देख लेगा, ठीक है, और जिन्होंने भी देखा है तो उसके लिए अच्छी बात है। तो हमें एक याद करना है, चाहे आपसे कैरेक्टरिस्टिक्स पूछे, चाहे एट्रीब्यूट्स पूछे, प्रोसेस ऑफ अकाउंटिंग पूछे या डिफिनेशन पूछे, अगर आपको ये ट्रिक याद है तो आपको रटने की कोई ज़रूरत नहीं है। I am Ranchhod Das Chhachhar Shimla आया चतुर। I for I, M for M, R for Ranchhod Das, C for Chhachhar and S for Shimla, A for आया और सी फॉर चतुर। मतलब क्या हुआ, ये ट्रिक सबको याद होनी चाहिए। अगर ये याद हो गई तो आपको समझिए अकाउंटिंग के 50% जो हैं आपको ऐसे ही तैयार हो जाएंगे, चाहे उसके कॉन्सेप्ट्स हों, चाहे उसके प्रोसेस हों, चाहे फीचर्स हों, चाहे डेफिनेशंस, ठीक है। तो टेन टू ट्वेंटी मार्क्स चाहे आप B.Com में हो, चाहे 11th या 12th में हो, चाहे कॉम्पिटिटिव में, आपका प्रिपेयर हो जाएगा। तो ये ट्रिक आपको याद करनी है। एज एग्जाम्पल हम लेते हैं एक रैंचो, एक, ठीक है, ये रैंचो जी हैं, इन्होंने एक ढोकला का बिजनेस स्टार्ट किया, ठीक है। अब इस ढोकला बनाने के लिए, ढोकला बनाने के लिए हमने क्या किया, ढोकला मटेरियल लिया गया कितना, एक हज़ार रुपये का, ठीक है। दूसरा क्या किया, ढोकला बनाने के लिए क्या किया लिया गया, मटेरियल ही लिया। दूसरा क्या किया, अब ढोकला को बेचने कितना लगा, पंद्रह सौ रुपये लगा, एक हज़ार रुपये बनाने में लगा और पंद्रह सौ उसको बेचने में लग गया। तीसरा कह रहा है कि फ़ोन हमने क्या किया, परचेस कर लिया, रैंचो जी ने फ़ोन परचेस कर लिया दस हज़ार का। और चौथा क्या किया कि अब प्रोडक्शन स्ट्राइक हो गया, मतलब क्या हो गया, लेबर का स्ट्राइक हो गया, ठीक है, इस वजह से। तो ये चार चीज़ें, एक रैंचो है, उन्होंने एक ढोकला बनाने का बिजनेस स्टार्ट किया। तो ढोकला का मटेरियल उन्होंने कितने में लिया, एक हज़ार में, और पंद्रह सौ रुपये में उसने बेचा। दस हज़ार का मोबाइल लिया और क्या हो गया, स्ट्राइक हो गया प्रोडक्शन में, क्योंकि लेबर स्ट्राइक की वजह से, ठीक है। अब देखिए समझिएगा, तो क्या हमने बताया? अब इसके प्रोसेस पे आते हैं। पहला प्रोसेस क्या कहता है? Identification of financial transactions and events. पहला चीज़ क्या करा? आइडेंटिफाई। आई का मतलब आई, मतलब क्या हुआ? Identification. I, M for measuring the identified transactions, M for measuring, R क्या है? Recording, C for classifying, S for summarising, A for analysing interpreting and Q for C for communicating. तो मैंने यही बताया ना, I M R C S A C, I M Ranchhod Das Chhachhar, Shimla आया चतुर। ठीक है, डिफिनेशंस भी आप लोगों ने दी हुई है। अकाउंटिंग जो होता है, आइडेंटिफाई करना, फिर उसको क्लासीफाई करना, रिकॉर्ड करना, समराइज करना, एनालाइज करना, इंटरप्रेट करना और कम्युनिकेट करना, सारे पॉइंट्स को समझते हैं। आइडेंटिफिकेशन ऑफ फाइनेंशियल ट्रांजैक्शन और इवेंट्स का मतलब क्या होता है ये समझते हैं। आइडेंटिफाई करेंगे कौन कौन से ट्रांजैक्शंस। देखिए दो चीज़ें, अगर हम अकाउंटिंग की बात करें तो हमें दो चीज़ें जाननी चाहिए, बी प्लस एम। वही ट्रांजैक्शंस हम रिकॉर्ड करेंगे जो बिजनेस से रिलेटेड हैं, और एम का मतलब जो है मॉनेटरी टर्म्स में है। ठीक है, मतलब कि जो बिजनेस से रिलेटेड है और दूसरी बात क्या है, वो मॉनेटरी टर्म्स में मेजर कर सकें। ठीक है, जैसे हम मेजर कर रहे हैं ना कि हमने एक हज़ार का मटेरियल लिया, पंद्रह सौ का हमने बेचा, ठीक है, और प्रोडक्शन स्ट्राइक हो गया, तो ये हम क्या मेजर नहीं कर सकते हैं, तो इसको हम नहीं लेंगे। तो वही सारे ट्रांजैक्शंस हम अकाउंटिंग में लेंगे जो बिजनेस बी प्लस एम का कॉन्सेप्ट लगेगा, मीन्स बी से बिजनेस से रिलेटेड, एम से जिसको हम मॉनेटरी टर्म से मेजर कर सकें। ठीक है, अब देखिए आइडेंटिफिकेशन, एक एग्जाम्पल के थ्रू समझेंगे हम। आइडेंटिफिकेशन का मतलब हमने क्या किया, फाइनेंशियल ट्रांजैक्शंस और इवेंट्स को आइडेंटिफाई किया। क्या किया, रैंचो जी ने बिजनेस स्टार्ट किया, उन्होंने ढोकला मटेरियल लिया एक हज़ार का, पंद्रह सौ रुपये में बेचा और दस हज़ार का फ़ोन लिया और प्रोडक्शन, अ, मतलब, अ, स्ट्राइक हो गया लेबर का, इस वजह से लॉस हो गया। ठीक है, प्रोडक्शन का लॉस हुआ, ठीक है, ड्यू टू लेबर स्ट्राइक की वजह से। ठीक है, तो हमने ट्रांजैक्शंस को आइडेंटिफाई कर लिया। क्या क्या आइडेंटिफाई किया, एक हज़ार का मटेरियल लिया और ढोकला हमने बेचा पंद्रह सौ में। हमने क्या कर लिया, पहला चीज़ आइडेंटिफाई कर लिया कौन कौन से ट्रांजैक्शंस लेने हैं। भाई फ़ोन परचेस किया तो ये बिजनेस से रिलेटेड है नहीं, वो तो अपने पर्सनल यूज़ के लिए या जो भी लिया, लेकिन जो बिजनेस से रिलेटेड है कि ये दो चीज़ें क्या हो जाएंगी हमारी रिलेटेड हैं। उसने एक हज़ार का मटेरियल लिया, एक हज़ार का, अ, पंद्रह सौ का सेल किया, तो ये दोनों चीज़ें क्या हमारी बिजनेस से रिलेटेड है। फ़ोन तो भैया उसने लिया अपने परचेस के लिए। तो हमने क्या किया, आइडेंटिफाई कर लिया कि हमको कौन से ट्रांजैक्शंस और कौन से इवेंट लेने हैं। ठीक है, मटेरियल और सेल। दूसरा कह रहा है मेजरिंग the identified transactions. अब हम क्या करेंगे, उसको मेजर करेंगे। किस में मेजर करेंगे, मॉनेटरी टर्म्स में मेजर करेंगे। क्या, एक हज़ार का हमने क्या लिया, ढोकला मटेरियल, और उसको पंद्रह सौ में बेचा। हमने क्या किया, उस ट्रांजैक्शंस को आइडेंटिफाई भी कर लिया, I for, ठीक है, Are for recording, recording हम किस में करते हैं? जर्नल में। किस में करते हैं? जर्नल में। हम किस में रिकॉर्ड करेंगे? जर्नल में। नेक्स्ट है क्लासीफाई करेंगे, ठीक। अब भाई इसमें हमने ढोकला लिया, हमने खरीदा, परचेज। क्लासीफाई किस में करते हैं? लेजर में। लेजर में ही तो क्लासीफाई करते हैं। अलग अलग अकाउंट हम बनाते हैं, cash account, purchase account, capital account, ठीक। तो ये सारी चीज़ें हम क्या करेंगे? क्लासीफाई करेंगे। समराइज का मतलब ये हुआ कि जो हम ट्रेडिंग अकाउंट, जो पीएल अकाउंट और जो बैलेंस शीट हम बनाएंगे उसमें क्या करेंगे? समराइज करेंगे उन सारी चीज़ों को। एनालाइज और इंटरप्रिट करेंगे। भाई आप क्या करते हैं, साल भर पेपर देते हो, ठीक है। तो लास्ट में क्या होता है आपका, हाफ ईयरली होता है, असेसमेंट टेस्ट होता है, फिर फाइनल होता है। तो हमने पहले उस ट्रांजैक्शंस को क्या हुआ, आइडेंटिफाई किया, फिर उसको मेज़र किया, फिर हमने उसको रिकॉर्ड किया जर्नल में, फिर उसको लेज़र में क्लासीफाई किया अलग अलग अकाउंट्स में, फिर उसको समराइज किया ट्रेडिंग अकाउंट, प्रॉफिट लॉस और बैलेंस शीट बनाया। हम एनालाइज और अब हम क्या देख रहे हैं, रिजल्ट देख रहे हैं, एनालाइज कर रहे हैं, उसको इंटरप्रेट कर रहे हैं, ठीक है। उसके बाद हम कम्युनिकेटिंग कर रहे हैं, मतलब अब कम्युनिकेटिंग का मतलब क्या हुआ कि हम, हम क्या करते हैं, जो यूजर्स रहते हैं, यूजर्स जो उस बिजनेस के यूजर्स, अकाउंटिंग जो यूजर्स रहते हैं, हम उनसे कम्युनिकेट करते हैं। अब यूजर्स भी दो तरह के होते हैं, एक इंटरनल, एक्सटर्नल, उसको हम नेक्स्ट वीडियो में बताएंगे, ठीक है। तो ये प्रोसेस एक होती है आपकी अकाउंटिंग की, ठीक है। I hope you आप लोग को सारी चीज़ें समझ में आई होंगी। अगर नहीं भी समझ में आएंगी तो आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर पिन करिएगा, मैं और बेटर, अ, समझाने की कोशिश करूँगी, ठीक है। तो पहली चीज़ हमने क्या की, इन सारे ट्रांजैक्शंस को एक बिजनेस स्टार्ट किया, तो हम जो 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 भी ट्रांजैक्शन मॉनेटरी टर्म्स है उसको आइडेंटिफाई किया, फिर उसको हम मॉनेटरी टर्म्स में उसको मेज़र कर लिए, फिर उसको जर्नल में रिकॉर्ड कर लिए, फिर लेज़र में अलग-अलग अकाउंट, अ, उसको क्लासीफाई कर दिया मैंने, फिर हमने समराइज कर दिया ट्रेडिंग प्रॉफिट लॉस अकाउंट और, अ, बैलेंस शीट में। फिर हमने क्या किया, एनालाइज और इंटरप्रेट किया, उसको देखा, इंटरप्रेट एनालाइजेस किया कि क्या-क्या चीज़ें हैं, ठीक है। ऐसे हमारा रिजल्ट आता है तो हम साल भर का क्या परफॉर्मेंस हमें एक दिन मिलता है, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, कम्युनिकेटिंग करेंगे, किससे, यूजर्स से, ठीक है। तो ये प्रोसेस होता है आपका process of accounting. I am Ranchhod Das Chhachhar, Shimla आया चतुर। आई से हो गया identification of financial transactions and event, M for हो गया उसको मेजर करना आइडेंटिफाइड ट्रांजैक्शंस को, आर फॉर हो गया आपको रिकॉर्डिंग करना किसमें, जर्नल में, सी फॉर हो गया उसको क्लासीफाई करना, मीन्स उसको लेजर में अलग-अलग अकाउंट्स में क्लासीफाई करते हैं। समराइजिंग का मतलब हम उसको समराइज करते हैं ट्रेडिंग में, प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में, बैलेंस शीट में। एनालाइज और इंटरप्रेट करेंगे कि अब उसका एनालाइज करेंगे कि क्या हमने बनाया है, क्या उसका आउटपुट है, क्या रिजल्ट है, और फिर अब जो आया अब वो किसके पास कम्युनिकेट करेंगे जो अकाउंटिंग यूजर्स होंगे। तो ये प्रोसेस होती है उस अकाउंटिंग की। अगर आपने ये पूरा समझा है तो इसकी आपकी मीनिंग, डिफिनेशंस और अकाउंटिंग तीनों चीज़ें तैयार ही हो गई हैं। अगर ये, अगर आपका ये बेस तैयार हो गया तो आगे की भी चीज़ें बहुत ज़्यादा सिंपल्स हैं, ठीक है। तो इसे समझिए और नेक्स्ट वीडियो में हम अकाउंटिंग यूज़र्स की बात करेंगे। एक होते हैं इंटरनल यूज़र्स और दो, दूसरे होते हैं एक्सटर्नल यूज़र्स, ठीक है। इस ट्रिक के थ्रू आप समझते हैं तो बहुत सिंपल है, ऐसे हम सारे ट्रिक को आगे लेके चल के समझेंगे जिससे आपके कॉन्सेप्ट बिल्कुल क्लियर हो जाएंगे और आगे अगर आप कॉम्पिटेटिव या किसी भी चीज़ की प्रिपरेशन करते हो तो बहुत ज़्यादा हेल्पफुल है। तो इसलिए इस ट्रिक को आप ज़रूर याद करिए। और, और जिन्होंने भी थ्री इडियट्स मूवी नहीं देखी है तो वो देख लें घर बैठ पे, और जिन्होंने देखी है तो उसे तो याद ही हो गया होगा, ठीक है। Okay, thank you.